हेलो फ्रेंड्स, मैं advocate vinodsharma अपने चैनल kanoonauraamadmi में आपका एक बार फिर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, hitandruncases में, roadaccidents के केस में मुआवजा देने के संबंध में मैंने पीछे दो वीडियोस पोस्ट की हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, और आज मैं इसी संबंध में पार्ट थ्री यानी कि एक फाइनल वीडियो बना रहा हूं ताकि आपको पूरी जानकारी मिले कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक स्कीम लॉन्च की है जिसका नाम मैंने पहले बताया आपको, compensation to victims of hit and run motor accident scheme 2022। और मैंने आपको ये भी बताया था पिछली वीडियोस में कि सरकार ने इस संबंध में जो कंपनसेशन है वो ग्रीवियसली इंजर्ड के सम के लिए 12,500 से बढ़ाकर पचास हज़ार रुपये कर दिया है और अगर किसी की मृत्यु होती है तो उसका मुआवजा पच्चीस हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो लाख रुपए कर दिया गया है। तो दोस्तों, ये स्कीम एक अप्रैल 2022 से लागू होगी और इस पे इस पिछली दो वीडियोस में मैंने इस संबंध में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी है ताकि आप इस स्कीम का फ़ायदा उठा सको, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब रोड पर एक्सीडेंट होता है तो किसी ड्राइवर का हम ट्रेस नहीं कर पाते, ऑफेंडिंग व्हीकल को ट्रेस नहीं कर पाते और उसके मालिक का पता नहीं चलता, और कई बार इंश्योरेंस कंपनी कोई नहीं होती, अनइंश्योर्ड व्हीकल्स होते हैं। तो ऐसे में क्लेम कैसे मिले पीड़ित व्यक्ति को, इंजर्ड को या डेड को, ये जो है मैंने पूरा विस्तार से पिछली दो वीडियोस में मैंने आपको बताया। और आज की वीडियो में मैं कवर करूंगा कि इसकी टाइमलाइन क्या होती है, मुआवजा मिलने की टाइमलाइन क्या है, जब आप अप्लाई करते हो उसके कितने दिनों के बाद मुआवजा मिलता है, ये सब मैं आपको जो है आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिलता रहे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं कि मुआवजा लेने के लिए टाइमलाइन क्या है। जैसे मैंने आपको बताया था कि इसका एक फॉर्म वन है, उसमें हमें अपने पर्टिकुलर्स भरने हैं, क्लेमेंट को जो दावा प्रस्तुत करता है क्लेम के लिए, और जो जो क्लेम्स जो इंक्वायरी ऑफिसर है वहाँ पर ये सबमिट करना है, जो संबंधित तहसीलदार, एसडीओ या कोई अन्य ऑथराइज्ड ऑफिसर हो सकता है। और वो ऑफिसर जो वो रिपोर्ट जो सौंपेगा claimssettlementcommissioner को, यानी कि जो ज़िले के डिप्टी commissioner होते हैं उनको क्लेम सेटलमेंट ऑफिसर बनाया गया है इस स्कीम के तहत, वो एक महीने के अंदर अंदर अपनी रिपोर्ट सौंपेंगे डेप्यूटी commissioner को। और अगर claimssettlementcommissioner वो रिपोर्ट वापस करते हैं किसी डेफिशिएंसी की वजह से और या किसी एडिशनल इंफॉर्मेशन मांगने के लिए दोबारा क्लेम्स इंक्वायरी ऑफिसर को वो रिपोर्ट वापस करते हैं, तो जो क्लेम्स इंक्वायरी ऑफिसर है वो पूरी एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे और दोबारा से वो रिपोर्ट सबमिट करेंगे claimssettlementcommissioner को within a period of 15 days, यानी कि 15 दिन के अंदर अंदर उनको ये रिपोर्ट पेश करनी पड़ेगी। उसके बाद जो claimssettlementcommissioner है, यानी कि जो डेप्यूटी commissioner हैं ज़िले के, वो सैंक्शन करेंगे क्लेम को एज अर्ली एज पॉसिबल, लेकिन वो अवधि पंद्रह दिन से ज़्यादा नहीं होगी और वो फ्रॉम द गिनी जाएगी from the date of receipt of such report and communicate the sanction in form three. और वो पंद्रह दिन के अंदर अंदर वो क्लेम सैंक्शन करके वो इंटीमेट करेंगे और जो है जो भी डॉक्यूमेंट्स क्लेमेंट ने लगाए हैं, जो भी फॉर्म्स लगाए हैं, वो साथ में अटैच करके वो जो ट्रस्ट बनाया गया है इस स्कीम के तहत वहाँ पर ये सबमिट करेंगे, वहाँ पर ये फॉरवर्ड करेंगे और उसकी कॉपी जो भेजेंगे वो एक तो एक तो क्लेम्स इंक्वायरी ऑफिसर जहाँ से रिपोर्ट आई थी, यानी कि एसडीओ, तहसीलदार या कोई अन्य ऑफिसर, या दूसरा जो है क्लेमेंट को भेजेंगे जिसने दावा प्रस्तुत किया है। तीसरा जो कंसर्न्ड mact है, यानी कि मोटर एक्सीडेंट क्लेम ट्राइब्यूनल है जो उस ज़िले का, एक कॉपी उनको जाएगी और एक कॉपी जो कंसर्न ट्रांसपोर्ट commissioner है उनको भेजी जाएगी और एक कॉपी जनरल इंश्योरेंस काउंसिल जो इस संबंध में बनाई गई होती है, एक कॉपी उनको जाएगी। और ये सैंक्शन ऑर्डर साथ में लगा होता है कि इस क्या कि इनका जो क्लेम है वो पास किया जाता है और इसमें जो है पेमेंट की जाए। दोस्तों, इसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ है कि मान लो कि इंजर्ड के मामले में जो ग्रीवियसली इंजर्ड कोई व्यक्ति है हिट एंड रन केस में, उसको कैशलेस ट्रीटमेंट प्रोवाइड की जाती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से या स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से। तो जब ये क्लेम पास होगा, जैसे दो लाख रुपए का क्लेम है डेड की स्थिति में और पचास हज़ार रुपये है इंजर्ड की स्थिति में, तो जब ये क्लेम पास होगा तो उसमें से जो कैशलेस ट्रीटमेंट पर जो एक्सपेंसेस गवर्नमेंट ने किए हैं वो राशि उसमें से काट ली जाएगी और बाकी की राशि क्लेमेंट को दी जाएगी। और अगर मान लो जो सैंक्शनड राशि है, सैंक्शनड मुआवजा है, वो कैशलेस ट्रीटमेंट पर जो खर्चा हुआ है वो, वो ज़्यादा है और सैंक्शनड अमाउंट कम है, तो फिर क्लेमेंट को कोई भी राशि नहीं दी जाएगी। बस हॉस्पिटल का बिल सरकार की तरफ से इस स्कीम के तहत दिया जाएगा और क्लेम की राशि का भुगतान स्वीकृति मिलने, यानी कि जो सेटलमेंट commissioner हैं उनकी अप्रूवल के बाद, सैंक्शन के बाद जो क्लेम की राशि है वो पंद्रह दिनों के अंदर अंदर जो है क्लेमेंट के खाते में पहुंच जानी चाहिए। ऐसा प्रावधान किया गया है क्योंकि ये स्कीम टाइम बाउंड की गई है। पहले जो है बहुत टाइम लगता था, जो सोलेटियम स्कीम हुआ करती थी उसमें कोई टाइम लिमिट नहीं थी, तो उसमें <clears throat> क्लेम मिलने में क्लेमेंट को बहुत सारा समय उसका बर्बाद होता था, बहुत सारे चक्कर काटने पड़ते थे। लेकिन अब ये टाइम बाउंड कर दिया गया है और एक इसकी एक प्रॉपर टाइमलाइन दी गई है। इसलिए जो क्लेम की राशि का भुगतान अप्रूवल के पंद्रह दिनों के अंदर अंदर जो है क्लेमेंट के खाते में पहुंच जा, जाता है। और अगर मान लो कोई ऐसे रीजंस हैं जो राइटिंग में बताए जाएंगे कि क्लेम की राशि पंद्रह दिनों में नहीं की, की गई है या नहीं की जा सकती, तो इसमें जो मैक्सिमम पीरियड होगा वो थर्टी डेज़ का होगा। तीस दिन के अंदर अंदर ये राशि जो क्लेमेंट है या जो इंजर्ड पर्सन है उसके बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगा। और इसमें एंड में जो है एक अंडरटेकिंग देनी पड़ती है, जो इंजर्ड व्यक्ति है या डेड पर्सन के लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको ये क्लेम की राशि लेते वक्त एक अंडरटेकिंग देनी पड़ती है <clears throat> कि अगर उन्हें इसी एक्सीडेंट के केस में किसी और फोरम से, किसी और सोर्स से आ, कोई क्लेम या कंपनसेशन मिल रहा है तो ये क्लेम की राशि <clears throat> जो under section 161 of motor vehicles act के तहत आ, उनको दी जा रही है, ये राशि सरकार को वापस करनी पड़ेगी। तो दो, दोस्तों ये मैंने जो है तीन वीडियो इस संबंध में बनाई है। मुझे पूरी उम्मीद है कि बहुत से लोग hitandruncases का शिकार होते हैं और उनको कोई फाइनेंशियल बेनिफिट नहीं मिलता, कोई फाइनेंशियल कॉम्पनसेशन नहीं मिलता, लेकिन ये सरकार की जो स्कीम है इसके तहत वो इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो अगर आपका भी कोई ऐसा केस है तो आप ये वीडियोस देख के संबंधित अधिकारी को अपनी एप्लीकेशन दे सकते हैं, पूरे डॉक्यूमेंट्स लगा सकते हैं ताकि आपको क्लेम की राशि मिल सके। तो दोस्तों ये जो है जो टॉपिक है ये आज इस वीडियो में समाप्त होता है। मिलता हूँ।